हेलो फ्रेंड्स, मैं Chandrajyoti Mindhypnottism channel Haryana से। फ्रेंड्स, मुझे किसी ने कमेंट करके कहा था कि मैं हार्डवर्क और लक पे वीडियो बनाऊं कि क्या ज़्यादा ज़रूरी है, हार्डवर्क या लक। तो आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी, लेकिन इसके साथ मैं एक और चीज़ को जोड़ना चाहूँगी जो कि है स्मार्ट वर्क, जिसकी आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। फ्रेंड्स, इसमें कोई भी शक की बात नहीं है कि जो हार्ड वर्क करता है, मेहनत करता है, उसकी मेहनत कभी भी ज़ाया नहीं जाती है। अब कोई इंसान ये कहे कि मैं लकी हूँ और वो कुछ काम ही ना करे, मान लीजिए अगर वो किसान ही है और वो सोचता है कि मेरा लक बहुत अच्छा है, लेकिन वो बीज नहीं बोएगा तो उसको फसल कहाँ से मिलेगी। ये बिल्कुल सच बात है कि हम अपने काम के द्वारा, अपनी मेहनत के द्वारा अपने लक को चेंज कर सकते हैं। हमारे ग्रंथों में, गीता में, सब में कर्म का ही जिक्र किया गया है, भाग्य का जिक्र किसने नहीं किया। अगर हम मेहनत करते हैं और मेहनत के साथ साथ हम स्मार्ट वर्क करते हैं, जिसके बारे में मैं आपसे अभी बात करूंगी, तो हमें सक्सेस मिलने से कोई भी नहीं रोक सकता। आपने कितने लोगों की कहानियाँ पढ़ी होंगी, जीवनियाँ पढ़ी होंगी कि जो जब पैदा हुए थे तो बहुत गरीब परिवार से थे, कोई सोच भी नहीं सकता था कि उनको इतनी सक्सेस मिलेगी, लेकिन उन्होंने अपने हार्ड वर्क से जो कुछ भी अचीव किया वो बिल्कुल सराहनीय है। ऐसी बहुत सारी कहानियाँ, बहुत सारी जीवनियाँ आपको मिल जाएंगी। मैं आपसे बात कर रही थी स्मार्ट वर्क के बारे में। देखिए, हार्ड वर्क के साथ साथ अगर हम स्मार्ट वर्क करते हैं तो हमें जो सक्सेस है वो ज़्यादा जल्दी मिलेगी। सक्सेस हार्ड वर्क करने वाले को भी मिलेगी, लेकिन स्मार्ट वर्क करने वाले को वो ज़्यादा जल्दी मिलेगी। हम बचपन से कहानी पढ़ते आए हैं कि एक कौवे को प्यास लगी थी, उसने बहुत सारे कंकर इकट्ठे किए और घड़े में कंकर डाले, पानी ऊपर आया और उसने पानी पिया। लेकिन वो बहुत पुरानी बात थी, वो ज़माना पुराना था। आज के इस ज़माने में बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ गया है। अगर आप थोड़ी मेहनत करते हैं तो ज़्यादा मेहनत करने वाले आपको लाखों लोग मिल जाएंगे। इसलिए आज का टाइम ये है कि हम अपने कौवे को स्ट्रॉ दें और उससे उसको पानी पीने के लिए कहें। अगर वो घड़े में पत्थर डाल डाल के पानी पीने की कोशिश करेगा तो बहुत समय बीत जाएगा और जो बहुत सारे लोग हैं वो आगे निकल जाएंगे। इसलिए हमें ज़्यादा ज़रूरत है स्मार्ट वर्क करने की। स्मार्ट वर्क, जब भी आप हार्ड वर्क करते हैं तो उसमें प्रॉब्लम कहीं ना कहीं ज़रूर आती है, तो अगर आप उसको स्मार्टनेस से हैंडल करेंगे तो वो प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी दूर हो जाएंगी और आप जो है अपनी सक्सेस के ज़्यादा नज़दीक चले जाएंगे। मुझे किसी ने कहा कि किस्मत भी तो कोई चीज़ होती है। हाँ, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि जो हमारे बस में नहीं है हम उसको किस्मत का, लक का नाम दे देते हैं। लेकिन अगर हम उन्हीं चीज़ों के पीछे भागेंगे, उनको सोचने लगेंगे ज़्यादा, तो उससे क्या हासिल होगा? जो चीज़ें हमारे बस में ही नहीं हैं उनको सोच सोच के क्या हासिल होगा? इसलिए हमारा काम सिर्फ ये है कि हम अपने काम को करें, स्मार्टली करें और उससे जो हमें मिलने वाला है उसकी चिंता हम ना करें।
दूसरा, कई लोग कहते हैं कि जो लक है उसको बनाया नहीं जा सकता। देखिए, मैं एक छोटी सी कहानी आपको सुनाती हूँ। आप मुझे बताइएगा कि इसमें हमारे कर्म ने काम किया या भाग्य ने काम किया। बहुत पुरानी बात है, एक बहुत ही विख्यात ज्योतिषी थे और उन्होंने अपने से बहुत कम उम्र की लड़की से शादी की। दोनों की गृहस्थी बहुत अच्छी चल रही थी। एक दिन उन ज्योतिषी ने सोचा कि आज मैं अपनी कुंडली देखता हूँ। उन्होंने अपनी कुंडली देखी तो उसमें लिखा हुआ था कि आपकी पत्नी आपको छोड़ के भाग जाएगी। तो जो ज्योतिषी थे उनको तो चिंता हो गई। उसके बाद से उनके मन में वहम रहने लगा उसके लिए। तो उनके पास एक स्टूडेंट आया सीखने के लिए, जो कि उसकी पत्नी की उम्र का था। तो जो ज्योतिषी थे वो अपनी वाइफ के साथ में बहुत लड़ाई झगड़ा करने लगे, चिड़चिड़े रहने लगे कि इसको भाग जाना, उसके मन में शक आ गया। तो जो उनका शिष्य था वो उनकी वाइफ के साथ बात करता था, वो बहुत परेशान रहती थी कि पता नहीं मेरे पति को क्या हो गया है और वो मेरे साथ इतना झगड़ा करते हैं, मार पिटाई करते हैं। ऐसे ऐसे उनकी नज़दीकियां बढ़ने लगी और जो ज्योतिषी थे उनका बिहेव जो था वो दिन पर दिन उसके प्रति ख़राब होने लगा। उसने उनको समझाने की कोशिश भी की, लेकिन उनके दिमाग में शक बैठ चुका था और उसके साथ बहुत ज़्यादा बुरा व्यवहार करने लगे। तो एक दिन क्या हुआ, उसकी पत्नी जो है उसके स्टूडेंट के साथ में भाग गई। <laughs> तो आप मुझे बताइए कि इसमें कर्म ने काम किया या भाग्य ने काम किया? ठीक है, उन्होंने अपनी कुंडली में देखा था, उससे पहले उनकी गृहस्थी बहुत अच्छी चल रही थी, लेकिन जैसे ही उन्हें पता लगा कि मेरी पत्नी किसी के साथ भाग जाएगी, उन्होंने अपना बिहेव चेंज कर लिया। अगर वो अपनी वाइफ को तब भी बहुत अच्छे से रखते तो मुझे नहीं लगता कि उनके साथ में ऐसा होता। उन्होंने अपने कर्मों से, अपने मिसबिहेव से ही अपनी ऐसी सिचुएशन पैदा की। तो फ्रेंड्स, हाँ, लक होता है। बहुत सारी ऐसी जगह लक होता है, जैसे मान लीजिए किसी की लॉटरी लग गई, लेकिन ऐसे कितने लोग होते हैं। मान लीजिए हम ये सोच के बैठ जाएं कि हमारी भी लॉटरी लगेगी, तो करोड़ों में कोई एक होता है जिसकी लॉटरी लगती है, बाकी सभी को मेहनत करनी पड़ती है अपने आप को सक्सेसफुल बनाने के लिए। तो मैं आपको यही कहूँगी कि हाँ, भाग्य ज़रूर होता है, लेकिन वो हमारे कर्मों पे आधारित है। अगर हमारे कर्म अच्छे होंगे तो डेफिनेटली हमारा भाग्य भी अच्छा बनेगा, हमारे कर्म अच्छे नहीं होंगे तो हमारा भाग्य भी अच्छा नहीं होगा और हमें रिज़ल्ट भी अच्छे नहीं मिलेंगे। इसलिए आप सिर्फ अपने हार्ड वर्क पे फोकस रखें, हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क पे फोकस रखें और बाकी सब अपने भाग्य पे छोड़ दीजिए, जो कि अपने आप बन जाएगा।
तो मैं आप सबसे यही कहना चाह रही थी और इसी के साथ मेरा ये टॉपिक ख़त्म होता है। अगर आपको मुझसे कुछ और बात करनी है, किसी और बारे में चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे कमेंट करके लिखिए। मैं आपके सभी के कमेंट्स बहुत ध्यान से पढ़ती हूँ और उनको रिप्लाई करती हूँ। तो प्लीज़ आप मेरे टच में रहिए। ओके।